घर_जमाई। विकी को हमेशा किस्मत ने उसकी मेहनत से ज्यादा दिया। पैदा हुआ एक बड़े घर में, मुंह में चांदी की चम्मच लेकर, और शादी भी की एक उससे भी बड़े घर में, की चम्मच मुंह में लेकर। उसे मेहनत करने का शौक नहीं था। एक शौक था, वो भी घटिया शायरी करने का। उसकी हर बात शायराना ही होती थी। जैसे कि एक दिन,
दूर से देखा तो चांद पे दाग था, दूर से देखा तो चांद पे दाग था, पास से देखा साबुन का झाग था। ठोको ताली।
अरे ऐसी शायरी करोगे तो ताली तो पता नहीं, कोई तुमको ही ठोक देगा।
शायरी वो बिल्ली है जो किसी का भी रास्ता रोक दे, और क्या मैं किल हूं जो कोई मुझे ठोक दे।
मुझे तो आपसे बात ही नहीं करनी।
मैं निकला था गाड़ी लेके, लेकिन दौड़ के जा रहा हूं। मेरी शायरी कोई नहीं सुनता, मैं घर छोड़ के जा रहा हूं।
धीरे बोलिए जी, मम्मी पापा को पता चल जाएगा तो तुमको सच में तुम्हारे मायके भेज देंगे। <laughs>
सस्ते साबुन से मेरी कॉलर चमकी नहीं, सच में चला जाऊंगा, मेरी बात कोई धमकी नहीं।
अगर शायरी ही सुनानी है तो सुनाओ, लेकिन कोई काम धंधा भी तो करो। मेरे पिताजी के पास बहुत पैसा है तो घर जमाई बन के खा रहे हो, और कल जा रहे हो ना अपने मायके, तो आज ही चले जाओ मेरी बला से।
हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था हमें।
अरे चुप हो जाओ, तुमको मिर्जा गालिब की कसम। अरे जाना है तो जाओ, लेकिन पहले मेरे मम्मी पापा से मिलकर जाओ, वरना वो क्या सोचेंगे।
लेकिन विकी अकेले ही अपनी कार लेकर अपने मायके यानी कि अपने खुद के घर पहुंच जाता है।
अरे बेटा तू अचानक, बहू कैसी है? अरे माँ, बहू तो बिल्कुल बदल गई है, मुर्गी हाथ से निकल गई है। अरे क्या हुआ बेटा? उसकी आती नहीं है, मेरी जाती नहीं है, मैं करता हूँ शायरी, उसे भाती नहीं है। मेरे पास उसका फोन आया था बेटा, सही कह रही है वो, तुमको काम करना चाहिए तभी तो इज्जत मिलेगी। घर जमाई बनके सास ससुर के पैसों पर कब तक ऐश उड़ाते रहोगे? मेरी जिंदगी में हर तरफ से उंगली हो रही है, फोन पर मेरी चुगली हो रही है। अरे चुगली नहीं कर रही थी बहू।
बेटा, सूखे को भी गीला है लोग चुगली कर भला कह रहे हैं। ठोको ताली।
सुन के माँ अपने हाथ सर पीट लेती है।
ताली की जगह माथा क्यों ठोक रही हो? तू ना आराम कर, आने वाले हैं।
घर भी दिन भर है, तरह तरह का, दोपहर तक सोता है, वीडियो गेम खेलता है, काम करने नहीं जाता। कर है तो बिस्तर से हिलने तक की कई बार तो अपने नौकरों को बिठाकर सुनाता रहता।
बेटा,
अरे कैसी बात कर रहे हैं डैडी, क्या आप मुझे
भगते हैं क्या ये मेरा घर? अरे नहीं, तुम्हारा ही, हम तो चाहते यहीं रहो और काम आगे बढ़ाओ। तुम ही चले गए घर जमा।
अरे मेहनत तो गधे है, मैं अच्छी किस्मत लेके हूँ, मैं घर जमाई ससुराल गेंदा हुआ हूँ।
ठोको ताली।
पिताजी और माँ सच में ताली बजाई। ऐसा पहली बार जब विकी की शायरी पर किसी ने ताली बजाई।
अरे आप लोग, हाँ हाँ, तुम्हारे फोन आया, बोला जब तक कोई काम ना करना हमारे यहाँ मत भेजना। अब तू तो काम करने से रहना भी है हमारे घर में ही, करेगा भी शायरी ही। ठोको ताली ठोको ताली बोलेगा तो आदत डाल ही लेते हैं ताली।
विकी वक्त खड़ा होता है, से में सीधे ससुराल के लिए निकल। फिर से आ गए है।
अब सुमन, आज से ही नहीं बल्कि काम भी करूंगा। ऑफिस में बात कर लेना, कोई कर लूंगा। जमाई बन के रहूंगा लेकिन और इज्जत से रहूंगा। मतलब सिर्फ तुम नहीं आए हो, तुम्हारे साथ मैं अपने का मैनेजर बनाता हूँ। कल से मेरे साथ चलना वहां।
Thank you, thank you ससुर जी।
Thank you से काम नहीं चलेगा, एक शायरी सुनानी पड़ेगी।
है? <laughs> जरूर जरूर।
ससुर के पास पैसा होते भी मेहनत जिसको भाई है, वही सच्चा दामाद है, वही अच्छा घर जमाई है। ठोको ताली।
सब विकी की शायरी पर ताली ठोक देते हैं। शिक्षा, जब किस्मत आपको बहुत सारा दे दे तो उसकी कद्र करनी चाहिए और मेहनत करना कभी नहीं भूलना चाहिए।